हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज के वीडियो में फिर से आपके लिए लेकर आए हैं टॉप 50 एमसीक्यू ऑफ हिस्ट्री, जो विभिन्न परीक्षाएँ जो आने वाली हैं 2024 में, उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे और ये विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए भी हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर शुरू करने से पहले आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे प्लीज़ लाइक और शेयर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, जिस काल का कोई लिखित विवरण उपलब्ध नहीं होता है या जिसका कोई लिखित विवरण उपलब्ध ही नहीं है, उसे हम क्या कहते हैं? उसी को हम कहते हैं प्राग ऐतिहासिक काल। प्राग ऐतिहासिक काल। आदि ऐतिहासिक काल वो होता है जिसके लिखित अभिलेख तो विवरण तो उपलब्ध है लेकिन वो अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है, तो उसे आदि ऐतिहासिक काल कहते हैं। तो इसका हो जाएगा ए विकल्प सही। आदि मानव ने सर्वप्रथम किस पालतू पशु किस पशु को पालतू बनाया या किस पशु को पाला, प्रथम पालतू पशु कौन सा था मनुष्य का? ये सारे प्रश्नों का उत्तर कुत्ता होगा। सबसे पहले मनुष्य ने कुत्ते को पाला था। आधुनिक होमोसेपियंस, जो जूलॉजिकल नाम है होमोसेपियंस मानव का उद्भव जो हुआ वो किस काल में हुआ? तो ये हुआ है उच्च पुरापाषाण काल में। सी विकल्प सही हो जाएगा, उच्च पुरापाषाण काल। मानव ने आग का प्रयोग किस काल में प्रारंभ किया? तो मानव ने आग का प्रयोग जो है वो नवपाषाण काल में किया था। मानव ने सर्वप्रथम किस धातु को इस्तेमाल किया था? कौन सी धातु सर्वप्रथम थी? सबसे पहले तांबा किया था, जिसे ताम्रयुग के नाम से जाना जाता है। उसके बाद लौह युग बाद में आया। मानव द्वारा उपयोग में लाई गई पहली फसल थी, मानव द्वारा सबसे पहली कौन सी फसल उगाई गई? तो ये हो जाएगा गेहूं। सी विकल्प सही हो जाएगा। मानव खाद्य पदार्थों का उत्पादक एवं उपभोक्ता कब बना? ये भी बना होगा वो नवपाषाण काल में। सी विकल्प सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन पुरातत्वविद हड़प्पा के उत्खनन से संबंधित हैं? हड़प्पा का उत्खनन जो था वो दयाराम साहनी ने किया था। ए विकल्प सही हो जाएगा। राखलदास बनर्जी थे, वो मोहनजोदड़ो के थे। हड़प्पा स्थलों में कांस्य नर्तकी की जो मूर्ति मिली है वो कहाँ से मिली है? कांस्य की जो नर्तकी की मूर्ति मिली है वो मोहनजोदड़ो से मिली है। डी विकल्प सही हो जाएगा। प्रसिद्ध पशुपति की मुहर कहाँ से मिली है? जो हड़प्पा मोहन हड़प्पा सभ्यता है उसमें कहाँ से मिली है प्रसिद्ध पशुपति मुहर? ये मिली है मोहनजोदड़ो से। सी विकल्प सही हो जाएगा। सिंधु सभ्यता में गोदीवाड़ा का साक्ष्य कहाँ से मिला है? गोदीवाड़ा का जो साक्ष्य है वो लोथल से मिला है। डी विकल्प सही हो जाएगा। सिंधु सभ्यता में विशाल स्नानागार कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो सिंधु सभ्यता में विशाल स्नानागार जो है वो मोहनजोदड़ो से मिला है, तो बी विकल्प सही हो जाएगा। पुरातत्ववेत्ता सिंधु सभ्यता की सर्वमान्य तिथि कौन सी मानते हैं? यानी सिंधु सभ्यता जो थी वो कब से कब तक थी? तो वो 2500 से 1750 बीसी या ईसा पूर्व थी। बी विकल्प सही हो जाएगा। कहने का मतलब आज से लगभग चार साढ़े चार हजार वर्ष पूर्व। भारत में मूर्ति पूजा का आरंभ कब से माना जाता है? भारत में मूर्ति पूजा सिंधु सभ्यता से माना जाता है। इसका ए विकल्प सही हो जाएगा। ऋग्वैदिक आर्य किसकी पूजा करते थे? जो ऋग्वैदिक काल था उस समय जो आर्य थे वो किसकी पूजा करते थे? वो प्रकृति की करते थे। ए विकल्प सही हो जाएगा। आर्य भारत में सबसे पहले कहाँ बसे? आर्य जो थे भारत में सप्त सैंधव प्रदेश में बसे थे। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ए विकल्प सही हो जाएगा। आर्यों का मूल निवास स्थान बहुत पूछा जाता है। आर्यों का मूल निवास स्थान एशिया माइनर को माना जाता है। बी विकल्प सही हो जाएगा। प्रसिद्ध गायत्री मंत्र जो है ओम भूर्भुवः स्वः, ये जो कहाँ से लिया गया है? ये ऋग्वेद से लिया गया है और सविता नामक देवता या देवी के लिए ये संबोधित है। सत्यमेव जयते जो हमारा राष्ट्रीय चिन्ह है उसके नीचे जो वाक्य लिखा हुआ है सत्यमेव जयते अर्थात जिसका अर्थ होता है सत्य की ही जय होती है, तो ये कहाँ से लिया गया? ये मुंडक उपनिषद से लिया गया। बी विकल्प से हो जाए। ऋग्वेद का नवा मंडल, नवा मंडल निम्नलिखित में से किसे समर्पित सूक्तों का संग्रह है? तो नवा मंडल जो है वो देवता सोम से संबंधित है। ए विकल्प सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से प्राचीनतम वेद कौन सा है? प्राचीनतम वेद जो है वो ऋग्वेद है, सबसे प्राचीनतम वेद। उत्तर वैदिक काल में इंद्र का स्थान किस देवता ने ले लिया था या किस देवता को मिला था? तो ये थे प्रजापति। बी विकल्प सही हो जाएगा। किस वेद की रचना गद्य एवं पद्य दोनों में है? गद्य एवं पद्य जो दोनों में रचना है तो ये है हमारा यजुर्वेद। बी विकल्प सही हो जाएगा। पाटलिपुत्र नगर का संस्थापक, पाटलिपुत्र जो नगर था इसको उदयन ने बसाया था, हर्यक वंश का राजा था उदयन। सी विकल्प सही हो जाएगा। हर्यक वंश के किस शासक की उपाधि कुणिक थी? हर्यक वंश का कौन सा शासक था जिसकी उपाधि कुणिक थी? तो ये था अजात शत्रु। ये विकल्प सही हो जाएगा। सिकंदर के समय मगध पर किसका शासन था? जब सिकंदर भारत आया था तो मगध पर शासन था घनानंद का। बी विकल्प सही हो जाएगा। ये घनानंद होगा यहाँ पे।
अगला है कालाशोक की राजधानी। कालाशोक जो राजा था उसकी राजधानी पाटलिपुत्र थी। निम्नलिखित में से किस निम्नलिखित में से किस किसे सर्व क्षत्रांतक यानी क्षत्रियों का नाश करने वाला कहा गया है? क्षत्रियों का नाश करने वाला महापद्मानंद को कहा गया है। सिकंदर कहाँ का शासक था? सिकंदर मकदूनिया का शासक था। ये विकल्प सही हो जाएगा। सिकंदर एवं पोरस के बीच वितस्ता और झेलम, वितस्ता नदी है, झेलम भी नदी है, इनका युद्ध हुआ था सिकंदर और पोरस के बीच। और ये कब हुआ था? ये 326 ईसा पूर्व हुआ था। सी विकल्प सही हो जाएगा। अगला है हमारा इकतीसवां, जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर। जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर होंगे हमारे महावीर स्वामी थे। बी विकल्प सही हो जाएगा। महावीर ने जैन धर्म में पूर्व से चार महाव्रत थे और उन्होंने पांचवा व्रत और जोड़ा, इस इसलिए जैन धर्म में कुल मिलाकर के पांच महाव्रत हो गए। तो पांचवा वो कौन सा जोड़ा था? वो था ब्रह्मचर्य। सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह, ब्रह्मचर्य। जैन धर्म में त्रिरत्न, सम्यक त्रिरत्न है, सम्यक श्रद्धा, सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण सभी हैं। डी हो जाएगा तैंतीस का डी। महावीर ने किस भाषा में उपदेश दिया था? महावीर जो थे उन्होंने प्राकृत भाषा में उपदेश दिया था। महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? महावीर का जन्म जो हुआ था, महावीर स्वामी जो थे, इनका जन्म वैशाली के निकट कुंडग्राम में हुआ था। ये विकल्प सही हो जाएगा। प्रथम जैन संगीति कहाँ आयोजित की गई? प्रथम जैन संगीति, प्रथम जैन संगीति जो थी ये पाटलिपुत्र में, पाटलिपुत्र में की गई थी। सी विकल्प। प्रथम जैन संगीति, सॉरी बौद्ध संगीति नहीं, जैन पूछ रहा, ठीक। प्रथम बौद्ध संगीति वो तो राजगृह में की गई थी, लेकिन ये जैन संगीति पूछ रहा तो पाटलिपुत्र में सही हो जाएगा। महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया? बहुत पूछा जाता है। पहला उपदेश इन्होंने सारनाथ में दिया था, जिसे धर्मचक्र प्रवर्तन के नाम से जाना जाता है। बौद्ध धर्म के त्रिरत्न बुद्धम धम्मम शरणम, बुद्धम शरणम गच्छामि, धम्मम शरणम गच्छामि और संगम शरणम गच्छामि, ये वाक्य है तो डी विकल्प से हो जाएगा। अड़तीस के तीनों सही हैं। महात्मा बुद्ध द्वारा दिए गए प्रथम उपदेश को कहा जाता है धर्म चक्र प्रवर्तन। उनतालीस का हो जाएगा सी। बुद्ध के सर्वप्रिय सदस्य, सॉरी शिष्य, सबसे प्रिय सदस्य कौन थे बुद्ध के? आनंद थे। बी विकल्प सही हो जाएगा। चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री बहुत ही फेमस है, इकतालीस का हो जाएगा ए, चाणक्य, कौटिल्य या विष्णु गुप्त।
चंद्रगुप्त मौर्य ने अपना अंतिम समय कहाँ बिताया? श्रवण गेल बेलगोला, जहाँ पर उसने गोमतेश्वर की मूर्ति का निर्माण करवाया था। तो ये श्रवण बेलगोला है, बी विकल्प सही हो जाएगा। मेगस्थनीज किसका राजदूत था जिसने इंडिका पुस्तक लिखी थी मेगस्थनीज ने, और ये सेलुकस निकेटर का राजदूत था, तो सी विकल्प सही हो जाएगा। चंद्रगुप्त मौर्य अपने अंतिम दिनों में किस धर्म का अनुयायी बन गया था? अंतिम दिनों में ये जैन धर्म इसने अपना लिया था, डी विकल्प सही हो जाएगा। अर्थशास्त्र किसकी रचना है? अर्थशास्त्र कौटिल्य की रचना है, ए विकल्प सही हो जाएगा। लेकिन ये नाम इसका अर्थशास्त्र है, लेकिन इसका विषय जो है वो राजनीति है। ये भी पूछ लिया जाता है कि अर्थशास्त्र किस पर, किस विषय पर लिखी गई पुस्तक है, तो ये अर्थशास्त्र अर्थशास्त्र पर नहीं, ये राजनीति पर लिखी गई पुस्तक है। अशोक ने कलिंग पर कब आक्रमण किया? कलिंग पर जो आक्रमण किया था दो सौ इकसठ बीसी में किया था, वहीं पे इसका हृदय परिवर्तन हुआ था, तो बी विकल्प सही हो जाएगा। इंडिका किसकी रचना है? मेगास्थनीज की इंडिका रचना है, ए विकल्प सही हो जाएगी। बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अशोक ने किसे श्रीलंका भेजा था? अपने पुत्र महेंद्र को और पुत्री संघमित्रा, इन दोनों को भेजा था। तो ए और बी दोनों हो जाएगा, अड़तालीस का हो जाएगा डी। ये उनका पुत्र था और ये थी पुत्री, तो डी हो गया। अशोक के शिलालेख में सर्वप्रथम, अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम पढ़ने में सफलता किसने प्राप्त करी थी? किसने सबसे पहले उसे पढ़ा था? तो ये थे, हम्म, किसने सफलता प्राप्त करी थी? जेम्स प्रिंसेप। ए विकल्प सही हो जाएगा, ए विकल्प। और पचासवां है सांची का स्तूप जो है का निर्माण, सांची के स्तूप का निर्माण किसने कराया था? ये अशोक ने कराया था, बी विकल्प सही हो जाएगा।